ये नोटिफिकेशन उन NIOS स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने अक्टूबर में एग्ज़ाम दिए थे। अक्टूबर में एग्ज़ाम देने के बाद अगर वे किसी सब्जेक्ट में रह गए हैं तो उसी सब्जेक्ट का एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट जितने भी हैं उन सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दोबारा देना पड़ेगा, जो कि अप्रैल में हो जाएगा, लेकिन उसके लिए एग्ज़ाम फ़ीस जमा करनी पड़ेगी। अगर 12 जनवरी से 21 जनवरी तक एग्ज़ाम फ़ीस जमा कर देते हो तो विदाउट लेट फ़ीस जमा हो जाएगी। अगर 22 जनवरी से 26 जनवरी के बीच में एग्ज़ाम फ़ीस जमा करते हो तो पर सब्जेक्ट सौ रुपये लेट फ़ीस लगेगी। पाँच सब्जेक्ट अगर होंगे तो पाँच सौ रुपये ही फ़ीस लगेगी। अगर सत्ताईस जनवरी से इकतीस जनवरी के बीच में एग्ज़ाम फ़ीस जमा करते हो तो एक स्टूडेंट के पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। कोशिश करो कि इक्कीस जनवरी से पहले पहले एग्ज़ाम फ़ीस जमा कर लो, क्योंकि अगर इक्कीस जनवरी से पहले पहले एग्ज़ाम फ़ीस जमा नहीं करते हो, बाद में करते हो तो लेट फ़ीस लगती है और पेपर देने के लिए एग्ज़ाम फ़ीस जमा होना ज़रूरी है। रिजल्ट या ज़रूरी नोटिफिकेशन या अपडेट्स और भी ज़रूरी जानकारी आपको समय पर मिलती रहे, इसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लें और चैनल पर बने रहें और दोस्तों को शेयर भी कर दें।